आगे चलते हैं दोस्तों और देखते हैं नेक्स्ट आर्टिकल को, जो कि heat wave, climate change and gender inequality से रिलेटेड है। यदि सीधे-सीधे शब्दों में हम कहें ना तो जो जलवायु परिवर्तन है इसका असर पुरुषों की अपेक्षा महिलाओं में ज़्यादा देखने को मिल रहा है। ग्रामीण महिलाएँ, शहरी महिलाएँ किस प्रकार से अलग-अलग तरीके से प्रभावित हो रही हैं, उनकी जीविका कैसे प्रभावित हो रही है, उनका हेल्थ कैसे प्रभावित हो रहा है, उनका टाइम कैसे ज़्यादा कंज्यूम हो रहा है, इसके ऊपर यहाँ पर हम चर्चा करने वाले हैं। देखिए, हमको जो 250 शब्दों में आंसर राइटिंग करना है या फिर आपको निबंध लिखना है, समरी लिखना है, उसकी लाइनें कुछ इस प्रकार से होने वाली हैं। ये हैं इसकी लाइनें। Women are disproportionately harmed by extreme heat largely because of unequal power dynamic, gender norm and unequal access to resources. महिलाओं के ऊपर ही एक्सट्रीम हीट का ज़्यादा असर क्यों पड़ रहा है? क्योंकि हमारे यहाँ का जो पावर डायनामिक्स है, सत्ता किसके हाथ में रहती है? पुरुषों के हाथ में रहती है। जेंडर नॉर्म्स के चलते चलते साथ ही साथ इनके पास में रिसोर्सेज बहुत कम रहते हैं, जिसके चलते चलते कहना चाहिए महिलाएँ ज़्यादा प्रभावित होती हैं हीट वेव से, लू की चपेट में आने से। चर्चा करी जाती है कि भाई 2023 का जो साल रहा था सबसे ज़्यादा वार्मेस्ट ईयर रहा था, इसने रिकॉर्ड बनाया है। साथ ही साथ भारत के बहुत सारे एरिया में जो टेम्परेचर है वो तेज़ी के साथ में बढ़ते गया था मई एंड जून के महीने में, पार्टिकुलरली 2024 की हम बात कर रहे हैं। रिकॉर्ड ब्रेकिंग टेम्परेचर बढ़ा है। महिलाएँ देखा जाए ना तो यहाँ पर बुरी तरीके से प्रभावित हो रही हैं। क्यों प्रभावित हो रही हैं, क्या बात है? क्योंकि जो पावर है वो असमान है, ठीक है। इसका मतलब ये है भाई कि हमारे यहाँ जो सत्ता है मुख्य रूप से कौन भोगते हैं? पुरुष भोगते हैं। साथ ही साथ जेंडर नॉर्म्स के चलते चलते, साथ ही साथ रुपए पैसे के जो रिसोर्सेस है, संसाधन हैं, इनके पास नहीं है। ये चीज़ हमको ग्लोबल जेंडर गैप इंडेक्स में देखने को मिला था, जहाँ पर भारत को रैंकिंग दी जाती है 18वें नंबर की, ठीक है। मतलब नीचे से 18 आपका नंबर है, ऊपर से आप नहीं हैं, टॉप में नहीं है, आप नीचे में हैं। भारत में ऐसा नहीं है कि मैं जेंडर की महिलाओं की एकदम कमी है। भारत में 1 इन 6, पूरी दुनिया की हर 6 में से एक महिला भारत में रहती है। And extreme heat is now their reality, और एक्सट्रीम हीट उनकी एक रियलिटी बन गया है।
डेथें तो होती हैं लेकिन हमको दिखाई नहीं देता है। दिक्कत वाली बात ये हो गई है कि जो एक्सट्रीम हीट का इम्पैक्ट है वो पुरुषों में कम है, महिलाओं में ज़्यादा है। हाल फिलहाल में एक रिसेंट रिपोर्ट आई थी एडीबी की तरफ से, ठीक है, जिसका शीर्षक रखा गया था राइजिंग अबव हीट। इसमें हाईलाइट किया गया है कि कैसे करके अनइक्वल इम्पैक्ट पड़ रहा है एक्सट्रीम हीट का महिलाओं के ऊपर एशिया एंड पैसिफिक एरिया में। एग्जाम्पल के तौर पर यदि हम बात करें, ऐसी महिलाएँ जो कि झुग्गी झोपड़ियों में रह रही हैं, ठीक है, इसमें मार्जिन्स एंड स्लम्स वाले एरिया हैं, ये बहुत सारे चैलेंजेस को फेस करते हैं टेम्परेचर बढ़ने के चलते चलते। तो आप खुद देख लीजिए कि जो लोग कहना चाहिए गरीब लोग हैं, शहर में झुग्गी झोपड़ी बना करके रह रहे हैं, टीन के साइड में रह रहे हैं, वो लोग क्या-क्या चीज़ नहीं फेस करते होंगे। <clears throat> हीट का असर यहाँ पर बहुत ज़्यादा होता है। इनका जो घर रहता है, झोपड़ी रहती है, वो हीट का चैम्बर बन जाता है, क्योंकि इन्होंने जो झोपड़ी बनाई है इसके लिए इनफॉर्मल प्रकार के चीज़ों का इस्तेमाल किया, जैसे कि एस्बेस्टॉस, टिन है, प्लास्टिक है, ट्रैप। ये क्या काम करते हैं, हीट को बिल्कुल एब्जॉर्ब कर लेते हैं, एकदम गर्म कर देते हैं घर को। साथ ही साथ यहाँ पर जो किचन है वहाँ पर आपको धुआँ तक बाहर निकलने की व्यवस्था नहीं देखने को मिलेगी, जिसको हम बोलते हैं पुअरली वेंटिलेटेड किचन। तो ये सारी चीज़ें ये लोग फेस करते हैं, एडीबी की रिपोर्ट ये बोलती है। अगला जो मुख्य मुद्दा उठाया जाता है वो डोमेस्टिक वर्क का उठाया जाता है। जैसे कि आप महिला को देख रहे हैं, घर में ये क्या काम करेगी, उसको चूल्हा भी जलाना है, साथ में एक बेटी है उसकी भी देखभाल करना है। घर में यदि सयाने हैं, सास ससुर हैं, सयाने हो गए हैं, तो उनकी भी सेवा इसको ही करना पड़ेगा, ठीक है। सबको खिलाएगी, इसके बाद खुद खाएगी। घर में झाड़ू पोछा, लिपाई पुताई, पानी भरना, पूरा काम, बच्चों की तैयारी करना, उनको स्कूल भेजना, सारा कुछ कहाँ चला जाता है, महिलाओं के हाथ में चला जाता है। हीट स्ट्रेस के चलते चलते हम देखते हैं इनको लॉन्गर हावर्स काम करने पड़ते हैं, तब जाकर के घर का काम पूरा हो पाता है। अब गर्मी इतनी पड़ रही है, अच्छे से काम ही नहीं हो पा रहा, सोच रहे हैं कि ठंडे में काम करेंगे, दोपहर में आराम कर लेते हैं। ये सब चीज़ों के चलते चलते इनको ज़्यादा टाइम देना पड़ता है अपने घर के कामों में। एक आरसेट रॉक्स सोर्सिंग डिवाइड रिपोर्ट आई थी, इसमें बोला था कि जो प्रोडक्टिविटी लॉस है हीट वेव के चलते चलते 90 मिनट ज़्यादा लग जाता है केयर वर्क पर डे के हिसाब से। केयर वर्क जो महिलाएँ घर का कर रही हैं ना, इसमें उनको 90 मिनट मतलब एक घंटे से भी ज़्यादा उनको समय देना पड़ जाता है।
मतलब जो अनपेड वर्क वो कर रही हैं, जैसे कि कुकिंग का काम है, साफ़ सफाई का काम है, लिपाई पुताई का काम है, पानी लेने के लिए जाना है, फ्यूल लाने के लिए लकड़ी कंडा लाने जाना है, इन सब के चलते चलते two and a half time minute more per day, दो से लेकर के आप देखेंगे ढाई मिनट पर डे इनका ज़्यादा जाता है। ठीक है, यदि हम पुरुषों से इनकी तुलना करेंगे तो ये चीज़ हमें पता चली है नेशनल स्टैटिकल ऑफिस 2019 के माध्यम से। नेशनल स्टैटिकल ऑफिस 2019 में भी इस चीज़ का उल्लेख किया जाता है। साथ ही साथ बोला जा रहा है कि भाई ये जो हीट वेव है इसके चलते चलते जो two third of women's productivity loss हमको देखने को मिल रहा है, ठीक है, अनपेड लेबर मार्केट में इंडिया में। अभी तक तो हमने ग्रामीण क्षेत्र की बात किए थे, अब हम बात करते हैं शहरी क्षेत्र में जो महिलाएँ हैं, पार्टिकुलरली गरीब तबके के जो लोग हैं, कैसे करके बुरी तरह से ये लोग प्रभावित होते हैं। सब्जी बेचने वाले लोग, कभी आप देखेंगे बारिश के समय में कोई भुट्टा बेच रहा है, जो स्ट्रीट वेंडर लोग हैं, या फिर कहीं डोमेस्टिक हेल्पर्स हैं, कंस्ट्रक्शन का काम करने वाले लोग हैं, कई कई महिलाएँ साफ़ सफाई करने के लिए, झाड़ू पोंछा करने के लिए जाती हैं। तो ये अर्बन वर्कर्स के अंतर्गत अर्बन हमारा लेबर फोर्स कहलाएगा, अर्बन फीमेल इनफॉर्मल लेबर्स कहलाते हैं ये लोग। तो हीट के चलते चलते इनका भी कामकाज बुरी तरह से प्रभावित होता है, इनकी आजीविका प्रभावित होती है। ये लोग भी काफ़ी वल्नरेबल की कैटेगरी में आते हैं क्लाइमेटिक एक्सट्रीम्स के चलते चलते। ये बात कही गई है इंटरनेशनल लेबर ऑर्गेनाइजेशन की तरफ से। एक रिपोर्ट प्रस्तुत करी गई थी work in a changing climate, उसमें ये बोला गया है। एनर्जी के हिसाब से एनर्जी पावर्टी की यदि हम बात करें, एनर्जी पावर्टी किस प्रकार से महिलाओं को प्रभावित कर रही है। एनर्जी के मतलब जैसे कि गर्मी पड़ रही बहुत ज़्यादा, वेंटिलेटेड स्पेसेस नहीं है, झोपड़ी बनाई गई है लेकिन उसमें ये खिड़की तक नहीं बना पा रहे हैं ताकि हवा आ सके। हवा भी कैसे आएगी, आजू में भी झोपड़ी, बाजू में भी झोपड़ी, सामने में भी झोपड़ी, तो वेंटिलेटेड स्पेस बहुत कम रहता है। फैंस की कमी है, एयर कंडीशनर नहीं है, कूलर्स की भी अवेलेबिलिटी नहीं है। एक तो दूसरी बात यह है, ये रास्ते में यदि कहना चाहिए अपना काम कर रही हैं, अपना काम धंधा चला रही हैं, तो ये सारी सुविधाएँ उनको यहाँ पर नहीं मिल सकता है, इसलिए हीट वेव का असर डायरेक्टली इनके ऊपर पड़ेगा। साथ ही साथ शहर में आज के समय में पूरा बिल्डिंग ही बिल्डिंग हमको देखने को मिलता है, पेड़ पौधे बहुत कम देखने को मिलते हैं, इसलिए जो ग्रीनरी है और अदर जो नेचुरल रिसोर्सेस है कूलिंग का, वो भी इनको नहीं मिल पाता है।